विमल बहुत परिशान था। के लिए हमेशा खटकती है। विमल बाजू के कमरे से सब सुन रहा था। उसे कश्ट हो रहा था कि उसकी मा को अपमानित होना पड़ रहा है किन्तु वो असहाय था। अगर वो कुछ कहता है तो पत्नी और बच्चे उसका विरोध करने लगते हैं। दूसरे उनके तर्क भी सही लगते हैं। चुँकि वो एक प्रशासनिक अधिकारी था। उसका सामाजिक स्तर बहुत उचा था। उसकी ससुराल भी एक उच्च घराने में थी अत्व चुपचाप इस तरह हर दिन अपनी मा को अपमानित होते देखता रहता था। रात को विमल की पत्नी ने कहा, देखो जी, अब कुछ करो। कल कलेक्टर साहब की पत्नी आई थी। मा जी अपनी देशी धुन धारा में उनसे मिली। मुझे बहुत शर्म आ रही थी बताते हुए कि ये मेरी सास है। मैंने कह दिया कि दूर की रिष्टेदार है, इलाज कराने आई है। आखिर मा से अपने बेटे की यहां हालत नहीं देखी गई। एक दिन उसने अपने बेटे से कहा, विमल बहुत दिन हो गए हैं, मैं अपने गाव जाना चाहती हूँ। मुझे वहां पहुचा दो, मेरा यहां मन नहीं ला रहा। किन्तुमा वहां तो कोई नहीं है, तुम्हारी देख भाल कौन करेगा। विमल ने आश्चर्य से पूछा, अरे सब गाव वाले तो हैं और वो तुम्हारे मामा जी तो उसी गाव में रहते हैं और फिर हम सारी व्यवस्थाएं कर आएंगे न कामनी को तो जैसे मन की मुराग मिल गई हो। हाँ बेटा, बहु सही कह रही है, सरस्वती ने लंबी सास लेते हुए कहा। विमल जानता था कि गाव में मा की देख भाल करने वाला कोई नहीं है, लेकिन अपनी पत्नी की जिद के कारण वह अपनी मा को गाव छोड़ने पर विवश हो गया। मा को गाव छोड़कर आते वक्त उसे रोना आ रहा था, तथा अपनी बेपसी पर गुस्सा भी आ रहा था, किन्तु परिवार, पत्नी और समाज ने उसके इन मनोभावों को दबा दिया, और वो सुकून सा महसूस करने लगा। कुछ दिनों के बाद उसके चाचा, जो अमेरिका में रहते थे, आने वाले थे। जब विमल बहुत छोटा था, उसके पिता जीवित थे, तब वो भारत आये थे, और उसके बाद वो अब भारत आने वाले थे। पूरा परिवार और आसपडोस बहुत उचसाहित था। डॉक्तर रमेश ने उत्सुकता पूर्वक पूछा, जी वो गाव में रहती हैं, यहां उनका मन नहीं लगा, कामनी ने सपाट लहजे में उत्तर दिया। डॉक्तर रमेश ने विमल की ओर देखा, तो विमल ने अपनी आखी जुका ली। डॉक्तर रमेश सब समझ गए। बोले कल हम भाभी से मिलने गाव चलेंगे सब लोग। दूसरे दिन सभी लोग गाव के घर में पहुँचे। देखा कि सरस्वती को बहुत तेज बुखार है और वो पलंग पर असहाय पड़ी है। डॉक्तर रमेश दौड कर सरस्वती के पास गए। उनके पैर छुकर रोने लगे। सरस्वती की ये हालत उनकी कलपना से परे थी। वा बेटा विमल तुने तो नाम उजागर कर दिया। अपनी मा की ये हालत देखकर तुझे तो शर्म भी नहीं आ रही होगी। डॉक्तर रमेश ने विमल को लगभग दाटते हुए कहा। नहीं देवर जी विमल का कोई दोश नहीं है। मैं खुद गाव आई थी, सरस्वती ने अपने बेटे का बचाव किया। मुझे सब पता चल गया भाभी, आप चुप रहो। क्यों बहु तुम्हें अपनी सास की कुरूपता पसंद नहीं है। समाज में तुम्हें नीचा देखना पड़ता है। है ना। डॉक्तर रमेश ने कामनी की ओर व्यंगे से देखा। कामनी निरुत्तर होकर विमल को देखने लगी। आज तुम जिस सामाजिक स्टर पर हो, वो इनहीं के संधर्षों की देन है। और बेटा विमल, तुम्हें शायद मालूम नहो की बचपन में जब तुम एक साल के थे, तब छट से नीचे गिरने के कारण तुम्हारी एक आख फूट गई थी, और तुम्हारी रीड की हड़ी में भी समस्या थी। तब तुम्हारी इस खुरूप मा ने अपनी एक आख और अपना बोन मेरो तुम्हें देकर इतना सुन्दर स्वरूप दिया था। कामनी बेटा, इतने सालों तक संधर्ष करके बेटे को प्रशासनिक अधिकारी बनाने वाली इस संधर्ष शील औरत की तुम लोगों ने यह दशा कर दी। तुम्हें इश्वर कभी माफ नहीं करेगा। डॉक्टर रमेश की आखों से अश्रु जलधारा बह रही थी। उन्होंने जो राज बताया उसके बाद तो विमल को यही लग रहा था कि उससे ज्यादा पापी इनसान इस दुनिया में कोई और है ही नहीं। वह दौरता गया और मा सरस्वती के कदमों से लिपट गया। मा मेरा अपराध अक्षमय है। मैं जानबूच कर चुप्पी साधे रहा। आपका अपमान करवाता रहा। अब सिर्फ आप ही उस घर में मेरे साथ रहेंगी और कोई नहीं। विमल ने आगने दृष्टी से अपनी पतनी और बच्चों को देखा। कामनी को भी बहुत पश्चाताप हो रहा था किन्तु उसकी हिम्मत नहीं हो रही थी कि वो सरस्वती से आख मिलाए। सरस्वती ने कामनी की मन स्थिती को समझ कर उसको कुछ कारते हुए अपने पास बुलाया और विमल को डाटते हुए कहा खबरदार जो मेरी बहु को मुझसे अलग करने की कोशिश की तो तुझे ही घर से बाहर निकाल दूंगी। कामनी और बच्चों ने सरस्वती के पैर पढ़ते हुए अपने व्यवहार पर माफी मांगी और मा के हृदय ने सब को माफ कर दिया। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले किसी वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार।